हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए ADCA के फाइनल पेपर का एक मॉडल पेपर, और वो भी बहुत ही शानदार मॉडल पेपर लेकर के आ चुका हूं, जो आपके एग्जाम की तैयारी को पूरी तरह से चेक करने के लिए आपकी मदद करेगा। जी हां दोस्तों, आज का जो यह सेशन होने वाला है इसके अंतर्गत हम लोग ADCA के फाइनल पेपर में किस तरह से आपको तैयारी करनी चाहिए, किस टाइप के क्वेश्चंस वहां पर देखने को मिलेंगे, किस तरह से एग्ज़ाम का पैटर्न है और कैसे कैसे प्रश्न वहां पर आते हैं, किस तरह से प्रश्नों की प्रकृति होती है और किस तरह से आपको वहां पर अपने आंसर शीट पे इनके आंसर लिखने होंगे, इसका पूरा का पूरा डिटेल मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी ADCA की पढ़ाई कर रहे हैं या आपके भी फाइनल एग्ज़ाम बिल्कुल नज़दीक आ चुके हैं तो इस वीडियो को, इस सेशन को पूरा लास्ट तक आपको देखना चाहिए, वो भी बिना कहीं स्किप किए हुए, क्योंकि हर जगह पर मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बताता चलूंगा इस कोर्स से रिलेटेड, और साथ ही साथ हर एक प्रश्न पे मैं डिस्कस करूंगा ताकि आपकी तैयारी भी आपको पूरी तरह से चेक हो जाए और साथ ही साथ आपको यह मॉडल पेपर भी पूरी तरह से सॉल्व हो करके मिल जाए। तो ये पूरा का पूरा सेशन बहुत ही ज़्यादा खास होगा। इस सेशन को अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। जो लोग भी ADCA की पढ़ाई कर रहे हैं उनको यह वीडियो तो ज़रूर देखना चाहिए। तो चलिए बिना देर किए चलते हैं आज के इस सेशन पे। नमस्कार दोस्तों, मैं अभय पांडे Cci Education Nagra के इस डिजिटल क्लास में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह जो आज का सेशन होगा ये पूरी तरह से डेडिकेट है ADCA के मॉडल पेपर पे। जी हाँ दोस्तों, ADCA का पूरा नाम होता है advance diploma in computer application, और यह जो है ADCA का एक लगभग मॉडल पेपर है जो कि किस तरह के प्रश्न पत्र आपको वहां पर देखने को मिलेंगे और कैसे आपको अपनी तैयारी करनी होगी, किस तरह से आप जा कर के वहां एग्जाम देंगे तो आपकी परीक्षा बहुत अच्छी होगी। इस पूरे के पूरे सेशन में मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, आपको सबसे पहले बता दें तो ADCA का जो फाइनल पेपर होने वाला है वो अब पूरी तरह से नए पैटर्न पर हो रहा है, यानी कि अब आपको इसमें पूरे के पूरे प्रश्न पत्र में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। आप ट्रू एंड फॉल्स के भी क्वेश्चन देख सकते हैं, फिल इन the blank का भी आपको यहाँ पर प्रश्न देखने को मिलता है, और साथ ही साथ आपको मैच टेबल से भी रिलेटेड आपको फर्स्ट सेक्शन देखने को मिल जाता है। यानी कि जो शुरुआती चार प्रश्न होंगे उनमें 10-10 पॉइंट होने वाले हैं और सब में जो है अलग-अलग तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, ये बहुत ही शानदार सेशन होगा और जैसा कि मैंने इसी तरह का एक मॉडल पेपर पहले भी बना करके अपने इस चैनल पर अपलोड कर रखा है। अगर आपने वह मॉडल पेपर नहीं देखा है तो वीडियो के बिल्कुल लास्ट में, यानी इस सेशन के बिल्कुल लास्ट में उसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। और अगर आप अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये दोनों मॉडल पेपर तो आपको शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देख लेना चाहिए अपने एग्जाम के पहले, ताकि आपको मैक्सिमम आइडिया हो जाए कि किस टाइप के क्वेश्चंस जो है आपको पेपर में देखने को मिलने वाला है। तो बिल्कुल तैयार रहिए और हर एक प्रश्न का आंसर भी आप देने को तैयार रहिएगा। देखिएगा आप कितना राइट आंसर कर पा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का जो सेशन होगा वो वाकई में यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर हम चलते हैं धीरे धीरे एक एक करके नीचे, और ये जो हमने यहाँ पर टैगलाइन लिखा है अंतिम वार महाप्रहार, वाकई में यह जो सेशन होगा वो बिल्कुल उसी तरह से होगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग अपनी तैयारी को बिल्कुल एक लास्ट स्टेज तक पहुंचा चुके हैं और आज हमको बस केवल चेक करना है कि हमने कितनी अच्छी तैयारी कर रखी है और इस तरह के सेशन में जो आज का सेशन है इसमें हम कुल कितना राइट आंसर कर पा रहे हैं और हमारी तैयारी कैसी है। अगर ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिलता है तो आप कितना लगभग राइट आंसर कर सकते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल तैयार हो जाइए, क्योंकि अब हम लोग चलने वाले हैं पहले प्रश्न के तरफ और देखेंगे कि पहला प्रश्न कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों जो हमारा पहला पार्ट इसका होगा, आप देख पा रहे होंगे कि जो पार्ट वन है, जो भाग एक है, इसमें आपको सभी प्रश्नों का उत्तर देना है। जी हाँ दोस्तों, आंसर ऑल this questions, जितने भी प्रश्न होंगे उन सभी का आंसर आपको देना है, ये कंपलसरी है। दोस्तों जो पहला प्रश्न आपका होने वाला है, मैं आपको बता दूं कि इसमें प्रत्येक जो प्रश्न है इनमें मल्टीपल चॉइस आंसर आंसर दिए गए, यानी कि एक प्रश्न होगा और जिसके आपको चार अलग अलग विकल्प देखने को मिलेंगे और उसमें से जो बिल्कुल सही आंसर होगा वो आपको आंसर लिखना होगा अपने शीट पर। दोस्तों आपको बता दें कि जो पहला प्रश्न यहाँ पर होने वाला है उसमें टोटल 10 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का होगा, यानी कि टोटल जो मार्किंग होने वाली है वो 10 नंबर की, यानी कि पहला प्रश्न जो है वह कुल 10 अंकों का होगा और लगभग इस तरह के प्रश्न जो है इसमें पूछे जाते हैं। हम यहाँ पर एक एक करके प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। जैसे सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग कार्य नहीं कर सकता है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है मल्टीटास्किंग कार्य नहीं कर सकता है। ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है विंडोज 8, विंडोज ME, लिनक्स या फिर डॉस। तो दोस्तों जो भी लोग इस समय लाइव सेशन में जुड़े हैं आप लोग कमेंट करिए और फिर मैं बताता हूं कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है।
जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर वन का वन है, यानी प्रश्न एक का जो एक नंबर है, उसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। जी हाँ दोस्तों, जो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम है यह एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो मल्टीटास्किंग का कार्य नहीं कर सकता है। यहाँ पर जो चार नाम लिखे गए हैं ये सभी के सभी ऑपरेटिंग सिस्टम है। हम आपको बता दें कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का जो एट वर्जन है यह भी मल्टीटास्किंग कर सकता है। साथ ही साथ विंडोज़ एम ई भी पूरी तरह से मल्टीटास्किंग के लिए जाना जाता है। दोस्तों एक और बात आपको बता दें कि एम ई जो वर्जन का नाम लिखा है इसका पूरा नाम मिलेनियम है, जबकि लिनक्स भी एक जी you I operating system है जो मल्टीटास्किंग के लिए जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पे कुछ फैक्ट हम आपको इस प्रश्न के साथ बताते चलें तो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा बनाया गया है, जबकि लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को लिनक्स टारवाल्ड ने बनाया है और डॉस को भी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है। तो क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, disk operating system. अब चलते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की तरफ। जो दूसरा प्रश्न है वो है निम्न में से कौन सा इंपैक्ट प्रिंटर है। जी हाँ दोस्तों, इंपैक्ट प्रिंटर कौन सा है ऐसा प्रश्न पूछा गया है। ऑप्शन देखिए दिया हुआ है laser printer, inkjet printer, dot matrix printer और थ्री डी प्रिंटर। तो दोस्तों आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में कौन सा इंपैक्ट प्रिंटर है। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होने वाला है इस प्रश्न का वो हो जाएगा option number C, dot matrix printer. जी हाँ दोस्तों, जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है इसे इंकजेट प्रिंटर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा हम आपको प्रिंटर के कुछ फैक्ट बता दें तो प्रिंटर में इंपैक्ट प्रिंटर वह प्रिंटर होता है जिसका प्रिंटर हेड बार बार पेज पर टकराता है और डॉट डॉट करके सूचनाओं को पेपर पर प्रिंट आउट करता है। ये काफ़ी आवाज़ करता है और इसकी गति भी बहुत स्लो होती है। जबकि लेज़र प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर और थ्री डी प्रिंटर ये सभी नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में आते हैं, यानी कि इनका प्रिंटर हेड बार बार पेज पर नहीं टकराता है और लगातार जो है वो प्रिंट आउट करने का काम करता है, सूचनाओं को जल्दी जल्दी प्रिंट करता है। लेज़र प्रिंटर प्रिंटर की दुनिया में सबसे बेहतरीन प्रिंटर माना जाता है जो कि 600 से भी ज़्यादा डीपीआई पे काम करता है। जी हाँ दोस्तों, प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है हम लोग उसे डीपीआई में मापते हैं। मैं यहाँ पर उसका नाम लिख देता हूँ। दोस्तों प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है वो डीपीआई में मापा जाता है, यानी कि डॉट पर इंच में मापा जाता है और सबसे हाई डीपीआई लेज़र प्रिंटर की होती है। दोस्तों ये पूरा का पूरा सेशन जो है बिल्कुल मैं आज सजेस्ट करूंगा कि पूरा का पूरा लास्ट तक देखिएगा और हर एक प्रश्न पे मैं डिस्कस भी करता चलूंगा ताकि आपकी तैयारी और ज़्यादा सॉलिड हो सके। तो बिल्कुल ध्यान से इस पूरे सेशन को लास्ट तक देखिएगा। अब चलेंगे 1.3 पर।
बहुत ही शानदार प्रश्न है, वर्ड पैड का एक्सटेंशन नेम है क्या है? जी हाँ दोस्तों, वर्ड पैड का एक्सटेंशन नेम क्या है? Dot P M D, dot W D P, dot R T F या फिर डॉट डी ओ सी। तो आपको यहाँ पर बताना है कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा option number C, dot R T F. जी हाँ दोस्तों, वर्डपैड नामक जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन का जो डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन होता है वह डॉट आर टी एफ होता है, जिसे हम लोग रिच टेक्स्ट फॉर्मेट कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, रिच टेक्स्ट फॉर्मेट के नाम से इसे जाना जाता है। जबकि डॉट पी एम डी जो है इसे पेज मेकर डॉक्यूमेंट यानी पेज मेकर का एक्सटेंशन है, और डॉट डी ओ सी जो है यह एम एस वर्ड एप्लीकेशन का यानी कि M S Word Microsoft Word का एक्सटेंशन डॉट डी ओ सी है। पुराने वर्जन में 2003 तक के वर्जन में यह एक्सटेंशन है। तो प्रश्न नंबर 1.3 का राइट आंसर आरटीएफ होगा। दोस्तों एक और बात आपको बता दें कि जो भी एक्सटेंशन नेम होते हैं वो हमेशा डॉट से शुरू होते हैं और ये एक्सटेंशन फाइल को पहचान कराने में हमारी मदद करते हैं। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे 1.4। बहुत अच्छा प्रश्न है, बैंक अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं? जी हाँ दोस्तों, बैंक में कितने प्रकार के अकाउंट होते हैं? 1, 2, 3 या फिर 4? चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों जो बैंक अकाउंट होते हैं वह होते हैं जनरली 3 टाइप्स के, यानी 3 प्रकार के बैंकों में अकाउंट ज़्यादातर देखने को मिल जाते हैं। और बैंक अकाउंट में जो 3 अकाउंट हैं इनमें सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट और फिक्स डिपॉजिट अकाउंट आते हैं। तीनों के बारे में अगर मैं एक छोटा छोटा डेफिनेशन आपको बता दूं तो सेविंग अकाउंट ज़्यादातर लोगों द्वारा खुलवाया जाने वाला अकाउंट होता है, जिसमें कि आपको एक निर्धारित इंटरेस्ट जो है समय समय पर मिलता रहता है। जबकि करंट अकाउंट विशेष रूप से व्यापारी वर्ग के लोग प्रयोग करते हैं, जिसमें किसी भी तरह के ट्रांजैक्शन पे या अमाउंट पे आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता है। सेविंग अकाउंट में आप निर्धारित समय के लिए, निर्धारित समय के अंदर आप एक निर्धारित बार अपने पैसे का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जबकि करंट अकाउंट में आप जितनी बार भी चाहें ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जिस पे आपको अकाउंट पर इंटरेस्ट मिलता है वह आपका होता है फिक्स डिपॉजिट अकाउंट। जी हाँ दोस्तों, फिक्स डिपॉजिट अकाउंट पर सबसे ज़्यादा आपको ब्याज मिलता है। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ब्लैकबेरी किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है? जी हाँ दोस्तों, ब्लैकबेरी जो है वो किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर पूछा गया है, कैसा ऑपरेटिंग सिस्टम है? मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम है, कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम है, लैपटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर वीआर ऑपरेटिंग सिस्टम है? चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों यहाँ पे जो प्रश्न नंबर 1.5 का राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा मोबाइल ओएस। जी हाँ दोस्तों, मोबाइल के लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे ब्लैकबेरी ओएस के नाम से जाना जाता है। ओएस का यहाँ पर पूरा नाम ऑपरेटिंग सिस्टम है। दोस्तों आपको बता दें कि ब्लैकबेरी जो है एक तरह का प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है, यानी प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि ख़रीदना पड़ता है और इसे रिसर्च इन मोशन नामक कंपनी द्वारा बनाया गया है। जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा, ब्लैकबेरी नाम का ओएस जो है वो रिसर्च इन मोशन नामक कंपनी द्वारा तैयार किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं जो पावर पॉइंट से रिलेटेड है। पावर पॉइंट में टेबल इंसर्ट करने पर बाय डिफॉल्ट कितना कॉलम इंसर्ट होता है? जी हाँ दोस्तों, अगर पावर पॉइंट में आप टेबल इंसर्ट कर रहे हो तो वहां पर आपको बाय डिफॉल्ट में कितना कॉलम इंसर्ट होके मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रश्न दिया गया है उसके चार ऑप्शन है, थ्री, फोर, फाइव या फिर सिक्स। तो मैं इसका आपको सीधे प्रैक्टिकल दिखा देता हूं। दोस्तों हम विंडो के साथ आर करके और यहाँ पे पावर पीएनटी करने वाले हैं और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि टेबल जब हम इंसर्ट करने जाते हैं तो डिफ़ॉल्ट में हमको कितना रो और कितना कॉलम मिलता है। दोस्तों आप देखिए, इंसर्ट टेबल पर हमने आकर के क्लिक किया, आप देखिए इसमें कॉलम की संख्या जो है वो फाइव है और रो की संख्या टू है, यानी कि आप टेबल इंसर्ट करते समय पांच कॉलम और दो रो डिफ़ॉल्ट में आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसको कैंसिल करके और यह पेज जो है मिनिमाइज करते हैं और यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि पांच कॉलम जो है हम बाय डिफ़ॉल्ट में इंसर्ट कर सकते हैं, जबकि रो की बात हुई होती तो वह दो इंसर्ट हो सकता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे 1.7। बहुत शानदार प्रश्न है। C H K D S K command का प्रयोग होता है change directory, make directory, remove directory या फिर नॉन ऑफ दीज. चलिए जल्दी से इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो मेरे हिसाब से हो जाएगा नॉन ऑफ दीज. जी हाँ दोस्तों, क्योंकि C H K D S K जो है वो डिस्क को चेक करने के लिए होता है, तो C H K D S K command का हम लोग प्रयोग करते हैं डिस्क को चेक करने के लिए, ना कि चेंज डायरेक्टरी, मेक डायरेक्टरी और रिमूव डायरेक्टरी। इनके लिए हम लोग जो यूज़ करते हैं कमांड, जैसे चेंज डायरेक्टरी के लिए हम लोग यूज़ करते हैं सी डी कमांड, जिसे चेंज डायरेक्टरी कहते हैं, और मेक डायरेक्टरी के लिए हम लोग यहाँ पर एम डी कमांड का प्रयोग करते हैं और रिमूव डायरेक्टरी के लिए हम लोग यहाँ पे आर डी कमांड का यूज़ करते हैं। जबकि C H K D S K जो है यहाँ पर उसका राइट आंसर नहीं दिया गया है। C H K D S K का पूरा नाम चेक डिस्क है और इससे हम लोग अपने हार्ड डिस्क को चेक करने का काम करते हैं। अब चलेंगे 1.8 क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन सा टूल कोरल ड्रा में मौजूद नहीं है? जी हाँ दोस्तों, कोरल ड्रा में hand tool, crop tool, distort tool या फिर स्ट्रेट लाइन टूल। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों कोरल ड्रा एप्लीकेशन एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें बहुत सारे टूल दिए गए हैं और वो टूल आपको हमेशा लेफ्ट साइड में दिखाई देता है। दोस्तों वहाँ पर स्ट्रेट लाइन टूल नाम का कोई भी टूल नहीं होता है, जबकि आपको उसमें डिशॉर्ट टूल, क्रॉप टूल और हैंड टूल ये देखने को मिल जाता है, जबकि स्ट्रेट लाइन नामक कोई भी टूल आपको वहां पर कोरल ड्रा के विंडो में देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों यहां पर हम आपको कोरल ड्रा के विंडो पर भी आपको लेके चलते हैं और वहां पर मैं आपको दिखा देता हूं टूल बॉक्स कहां पर है और आप उस टूल बॉक्स में मैक्सिमम टूल्स को याद रखिएगा, क्योंकि कई बार जो है वो टूल से रिलेटेड भी आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कोरल ड्रा एक ऐसा एप्लीकेशन है जहां पर कई बार मैक्सिमम टूल से रिलेटेड प्रश्न जो है वो आपसे पूछे गए हैं, तो इनको याद रखिएगा। कोरल ड्रा का यहाँ पर विंडो देख रहे होंगे कि ओपन हो चुका है और यहाँ पर ये जो है ये टूल बॉक्स है जिसमें कोई भी स्ट्रेट लाइन नाम का टूल जो है आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हैंड टूल है, आपको क्रॉप टूल देखने को मिल जाता है, आपको लगभग सारे टूल देखने को मिलते हैं, लेकिन स्ट्रेट लाइन टूल जो है स्ट्रेट लाइन नाम का नहीं मिलता है। दोस्तों यहाँ पर एक और बात बता दें कि जितने भी ब्लैक कलर के छोटे छोटे आइकन देखने को मिल रहे हैं इनको फ्लाई आउट बटन के नाम से जाना जाता है और फ्लाई आउट बटन जो होते हैं इन पे जैसे ही हम आते हैं तो इसके अंदर और भी ढेर सारे हमको टूल देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों टेक्स्ट टूल पे देखिए कोई भी फ्लाई आउट बटन नहीं दिया गया है, जबकि यहाँ पर आप देखेंगे तो स्मार्ट ड्राइंग टूल पर भी आपको फ्लाई आउट नहीं मिला है और यहाँ पर जो आपका पिक टूल है इस पर भी कोई भी आपको फ्लाई आउट आइकन देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये सारी बातें भी याद रखिएगा, क्योंकि छोटे छोटे प्रश्नों में इस तरह के प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा 1.8 का स्ट्रेट लाइन टूल। अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 1.9, परम 10,000 सुपर कंप्यूटर कब बना था? जी हाँ दोस्तों, ये परम जो 10,000 सुपर कंप्यूटर है ये कब बना है? 1992, 94, 96 या फिर 98? चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1998। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस में पहली बार सीडैक नामक कंपनी ने भारत में परम 10,000 नाम के सुपर कंप्यूटर को बनाया था, जिसे पीवी विजय भास्कर द्वारा बनाने का काम किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है एबीसी स्टैंड फॉर। जी हाँ दोस्तों, एबीसी का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन आप देखिए चार यहां पर दिए गए हैं और आपको बताना है एबीसी जो कंप्यूटर है इसका पूरा नाम क्या है। दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं राइट आंसर ऑप्शन ए ही हो जाएगा, एटनासॉफ बेरी कंप्यूटर। जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है।
एटना सॉफ्ट बेरी Computer ABC का पूरा नाम है। अब चलेंगे हम लोग दूसरे प्रश्न की तरफ जो कि ट्रू फॉल्स से रिलेटेड है। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो है ट्रू फॉल्स से रिलेटेड आपको प्रश्न देखने को मिल जा रहा है। इस नीचे दिए गए स्टेटमेंट्स या तो ट्रू होंगे या फॉल्स होंगे। आपको यहाँ पर पहचानना है कि कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है, और आप अपने आंसर शीट पर केवल ट्रू और फॉल्स को लिख देंगे। इसमें भी दस प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का होने वाला है, यानी कि टोटल आपको दस मार्क्स के प्रश्न देखने को मिल जा रहा है। सबसे पहला यहाँ पर लिखा हुआ है BCR stands for. जी हाँ दोस्तों, BCR का पूरा नाम क्या है? बार कोड रीडर। तो ये बिल्कुल ही ट्रू है। जी हाँ दोस्तों, आप भी चाहे तो अपना नीचे कमेंट टी या एफ में लिख करके या ट्रू या फॉल्स लिख करके बता सकते हैं, वो भी प्रश्न के नंबरों के साथ। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप लिखेंगे 2.1 इज ट्रू. तो BCR का पूरा नाम बार कोड रीडर है। डॉस को कंप्यूटर सिस्टम का आत्मा कहा जाता है, क्या यह सही है? जी हाँ दोस्तों, डॉस जो है या कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम, केवल डॉस ही नहीं, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर सिस्टम का आत्मा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है ट्रू फॉल्स में, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में नया फोल्डर बनाने के लिए क्रिएट ऑप्शन का यूज करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर विंडोज ओएस में आपको नया फोल्डर क्रिएट करना होता है तो क्या आप क्रिएट ऑप्शन का प्रयोग करते हैं? तो यह जो सेंटेंस होगा वह पूरी तरह से फॉल्स हो जाएगा। नया फोल्डर हमको क्रिएट करना होता है तो हम लोग न्यू ऑप्शन पर जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए लाइनर दिया गया है ट्रू फॉल्स का। वर्ड पैड में वर्ड रैप मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। क्या वर्ड पैड एप्लीकेशन में जो वर्ड पैड है, वर्ड रैप जो ऑप्शन है वह तीन प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों आपको बता दें कि नोटपैड एप्लीकेशन में जो फॉर्मेट मेन्यू आपको देखने को मिलता है वहां पर आपको वर्ड रैप नाम का ऑप्शन मिलता है और वहां पे केवल दो प्रकार के वर्ड रैप होते हैं। तो यह सेंटेंस भी आपका फॉल्स हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पर नोटपैड को ओपन करके दिखा देता हूँ और वहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ कि ये देखेंगे आप कि फॉर्मेट मेन्यू में आपको वर्ड रैप का नाम का ऑप्शन मिलेगा और अगर वर्ड रैप आप यूज़ करते हैं तो जब आप लिखते हैं तो आप देखेंगे कि जैसे ही आप लाइन के अंत में यानी कि इस पेज के अंत में जा रहे हैं, यहाँ पे जैसे ही आप आ रहे हैं तो तुरंत आपकी लाइन बदल जा रही है। लेकिन अगर आप वर्ड रैप को डिसेबल कर रख के रखे हैं तो आप जो भी टेक्स्ट लिखेंगे वो केवल एक ही लाइन में लिखता चला जाएगा, बाकी टेक्स्ट जो है आपका हाइड होता रहेगा। तो ये वर्ड रैप इसमें केवल दो ही होते हैं, जबकि वर्ड पैड जो एप्लीकेशन है उसमें वर्ड रैप आपको तीन तरह का मिलता है, no wrap, wrap to window और रैप टू रूलर। अब चलेंगे नेक्स्ट लाइनर पे।
एमएस पेंट में नाइफ टूल का प्रयोग करके किसी भी आकृति को काटा जाता है। जी हाँ दोस्तों, नाइफ टूल का प्रयोग करके हम लोग किसी आकृति को काटने का काम करते हैं, क्या यह सही है? दोस्तों पेंट के अंतर्गत किसी ऑब्जेक्ट को काटने के लिए हम लोग नाइफ टूल का यूज़ नहीं करते हैं। नाइफ टूल जो है ये कोरल ड्रा का एक टूल है, तो यह सेंटेंस भी यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वर्ड डॉक्यूमेंट में इंड नोट इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट डी की का की को प्रेस करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर इंड नोट आपको करना होगा तो आप control shift end sorry D button आप प्रेस करेंगे, तब आप इंड नोट जोड़ने का काम कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको सीधे सीधे ले चलता हूँ वर्ड विन वर्ड में। जी हाँ दोस्तों, आपको सीधे सीधे विन वर्ड में ले चलता हूँ और आपको वहाँ पर मैं इंड नोट का शॉर्टकट सीधे दिखा देता हूं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो है आपका ओपन हो चुका है। इंसर्ट में हम लोग आएंगे और इंसर्ट में आप देखिए यहाँ पे फुट नोट और इंड नोट की सुविधा जो है आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम लोग पेज लेआउट में चलते हैं और यहाँ हम लोग देख लेते हैं कि हमको फुट नोट और इंड नोट की सुविधा कहाँ पे मिल रही है। तो आप देखिए यहाँ पे इंसर्ट इंड नोट और इसका शॉर्टकट अल्ट कंट्रोल डी दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इंसर्ट इंड नोट का शॉर्टकट है अल्ट कंट्रोल डी। तो क्या यह हमारा ऑप्शन था? तो आप देखिए अल्ट कंट्रोल डी नहीं है, शिफ्ट कंट्रोल डी है, मतलब यह भी सेंटेंस जो है वह पूरी तरह से फॉल्स हो जाएगा। इंड नोट इंसर्ट करने का अल्ट कंट्रोल डी था, तो यहाँ पर यह सेंटेंस जो है वो फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कोर एक्सेल में रो की संख्या सत्रह बयासी तिहत्तर होती है, क्या यह सही है? तो दोस्तों यह भी सेंटेंस जो है वो पूरी तरह से फॉल्स है, तो यह भी फॉल्स हो जाएगा क्योंकि रो की संख्या एक्सेल के अंदर सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी होती है। जी हाँ दोस्तों, रो की संख्या जो है आपको वहाँ पर सत्रह बयासी तेरह देखने को नहीं मिलता है। एक्सेल के अंतर्गत रो की जो संख्या होती है, सॉरी मैंने सोलह तीन सौ चौरासी बताया है, ये सही नहीं, रो की संख्या होती है दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर। जी हाँ दोस्तों, दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर एक्सेल में रो की संख्या होती है, ना कि सत सत्रह बयासी तिहत्तर। यह जो है नहीं है, आपका जो रो की संख्या एग्जैक्ट होगा वह यहाँ पे दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर होगा, जबकि सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी ये एक्सेल में कॉलम की संख्या होती है। अब चलेंगे नेक्स्ट लाइनर पे, यानी ट्रू फॉल्स वाले प्रश्न पे। तो वो दिया है कोरल ड्रा में किसी ऑब्जेक्ट के अंदर फोटो को भेजने के लिए ऐड पर्सपेक्टिव ऑप्शन का प्रयोग करते हैं। आपको पहचानना है ये सेंटेंस ट्रू है अथवा फॉल्स है। तो दोस्तों यहाँ पर ये ये जो सेंटेंस लिखा गया है, ये जो स्टेटमेंट दिया गया है पूरी तरह से सही है। जी हाँ दोस्तों, किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर अगर आप फोटो को भेजना चाहते हैं तो आपको ऐड पर्सपेक्टिव ऑप्शन का प्रयोग करना होगा। तो यह जो सेंटेंस है, स्टेटमेंट है, पूरी तरह से सही होने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पर जो लाइनर यहाँ पर है वो है अकाउंटिंग के अंतर्गत सभी प्रकार के गणितीय गणनाओं से संबंधित कार्य किए जाते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अकाउंटिंग के अंतर्गत जो है आप कॉमर्शियल लगभग हर एक तरह का मैथमेटिकल काम करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए, अकाउंटिंग के अंतर्गत सभी प्रकार के गणितीय गणनाओं से संबंधित कार्य किए जाते हैं, यह सेंटेंस यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा। केवल कॉमर्शियल मैथमेटिकल कैलकुलेशन होता है, हर तरह के गणितीय गणनाओं को आप यहाँ नहीं कर सकते हैं। लगभग हर तरह के गणितीय गणनाओं को करने के लिए हम लोग एम एस एक्सेल प्रोग्राम का प्रयोग करते हैं, जबकि अकाउंटिंग के अंतर्गत हम लोग कॉमर्शियल मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने का काम, यानी कि वाणिज्यिकीय जो गणित होती है उसे करने का काम करते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पर जो स्टेटमेंट दिया गया है वो है टैली का हिंदी नाम लेखा होता है। तो यह जो सेंटेंस है वह पूरी तरह से बिल्कुल राइट होने वाला है। दोस्तों अब चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पे match the following content column X to column Y given below. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है कॉलम एक्स को कॉलम वाई के साथ आपको मैच करना है और इसमें भी आप देखेंगे कि कुल 10 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें कि प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होने वाला है। तो मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कॉलम एक्स और कॉलम वाई में पूरा टोटल कंटेंट क्या है। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर जूमिंग को कम करूँगा ताकि आपको सारा कंटेंट एक ही बार में देखने को मिल जाए और उसके बाद जो है हम लोग यहाँ पर उस पर डिस्कस करने वाले हैं कि किस कंटेंट में कितना क्या-क्या हो सकता है और किसके साथ हम किसको रखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं जानबूझ के जूमिंग को कम कर रहा हूँ ताकि पूरा का पूरा कंटेंट आपको एक ही बार में दिख जाए और उसके बाद फिर आसानी के साथ आप उसे समझ सकें, देख सकें। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि लगभग हमारे सामने जो है कंटेंट यहाँ पर आ चुका है और थोड़ा सा इसे मैं नीचे कर लेता हूँ ताकि पूरा का पूरा कंटेंट हमको एक बार में दिख जाए और हम लोग आसानी के साथ उसको मैच कर सकें। तो दोस्तों यहाँ पे x और y का कंटेंट यहाँ पर आ चुका है और ये हमको पूरा टेबल जो है यहाँ पर देखने को मिल जा रहा है। आप देख पा रहे होंगे कि ये लेफ्ट साइड में जो है पिछला जो हमने सेकंड क्वेश्चन ट्रू फॉल्स का किया था ये भी आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर यह भी आपको देखने को मिल जा रहा है। तो आप देखिए यहाँ पे फाइंड दिया गया है और फाइंड के लिए यहाँ पर आपको बिल्कुल सटीक आंसर देखना है कि किसके साथ फाइंड को आप मैच करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो देखने को मिल रहा है इसमें हम फाइंड को कंट्रोल एफ के साथ यानी कि फाइंड जो है हम इसके साथ इसको मैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आगे चल के और ब्रैकेट में इस पर हम नंबरिंग कर देते हैं वन का।
यानी कि 3.1 का जो होगा वो हो जाएगा कंट्रोल एफ, यानी जे बिल्कुल राइट आंसर होगा। यहाँ पर दिया है expand formula bar. Formula bar को एक्सपेंड करने के लिए क्या आप यूज़ करेंगे इसमें, तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्रोल शिफ्ट यू का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फार्मूला बार जो होता है उसको एक्सपेंड करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट यू का प्रयोग किया जाता है, जिससे फार्मूला बार जो है आपका पूरी तरह से एक्सपेंड हो जाता है। करेंट स्लाइड शो के लिए आप क्या प्रयोग करेंगे, तो करेंट स्लाइड शो के लिए शॉर्टकट यहाँ पे दिया है शिफ्ट के साथ F5, यानी कि आई जो होगा बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा थ्री। दोस्तों इसके बाद से है रिपोर्ट व्यू। रिपोर्ट व्यू क्या होता है, तो यहाँ पर देखेंगे आप लोग रिपोर्ट व्यू की अगर बात करें तो कोई शॉर्टकट तो यहाँ दिया नहीं है। तो रिपोर्ट, अच्छा रिपोर्ट व्यू एमएस एक्सेस में प्रयोग होता है। जी हाँ दोस्तों, जो रिपोर्ट व्यू है वो एमएस एक्सेस में प्रयोग होता है। तो यहाँ पर आप राइट यहाँ पे कर सकते हैं चौथा नंबर एमएस एक्सेस के लिए। इसके बाद से यहाँ पर पूछा गया है कलर पैलेट। कलर पैलेट के लिए क्या दिया गया है, तो आप देखें यहाँ पे कंट्रोल जे, कंट्रोल जे है वो कलर पैलेट का शॉर्टकट है। तो यहाँ पर हम लोग फाइव लिख सकते हैं। आपको जब आप इस प्रश्न को अपने नोटबुक में लिखिएगा तो यहाँ पे बस किसका कौन सा राइट आंसर है उसके साथ आपको यहाँ पे मैच करा देना होगा, या चाहे तो उसके सामने इसका राइट आंसर भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए कन्वर्ट टू कर्व दिया हुआ है। कन्वर्ट टू कर्व के बारे में यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये देखिए कंट्रोल क्यू जो इसका शॉर्टकट होता है। जी हाँ दोस्तों, कंट्रोल क्यू जो है ये कन्वर्ट टू कर्व का शॉर्टकट होगा, यानी कि यहाँ पर हम लोग सिक्स लिख सकते हैं। जबकि एसेट्स के बारे में अगर देखें तो नीचे से देखिए हम लोगों ने लगभग सबको सेलेक्ट कर लिया। Assets, value added provision, assets, देखिए जी हाँ दोस्तों एसेट्स दो होते हैं, रनिंग और फिक्स्ड। तो यहाँ पर जो है एसेट्स के लिए हम लोग यानी सेवन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाने वाला है सी। और नेक्स्ट है टेक्स्ट ऑफिसर। तो टेक्स्ट ऑफिसर जो है ये प्रोविजन के लिए होगा। जी हाँ दोस्तों, प्रोविजन के अंतर्गत जो है टेक्स्ट ऑफिसर की एंट्री कराई जाती है टैली नामक एप्लीकेशन में। तो यहाँ पर जो है हम आठवां कर लेते हैं सही। वैट यहाँ पर दिया गया है, वैट यानी ये देखिए पूरा नाम दिया है वैल्यू एडेड टैक्स। वैट का पूरा नाम है वैल्यू एडेड टैक्स। यहाँ पर नाइन हम लोग कर सकते हैं जो कि बिल्कुल ही इसका राइट आंसर होगा। और नेक्स्ट है इसमें डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, और डब्ल्यू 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 का पूरा नाम हो जाएगा वर्ल्ड वाइड वेब। जी हाँ दोस्तों, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम यहाँ पर हो जाएगा वर्ल्ड वाइड वेब। तो ये बिल्कुल ही राइट आंसर यहाँ पे हो गया। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हम लोगों ने कितना आसानी के साथ पूरे कॉलमों को मैच कर लिया है। और यहाँ पे कंट्रोल डी जो है यह एक एक्स्ट्रा ऑप्शन दे रखा है। दोस्तों आपको बता दें यहाँ पर कुछ आपको एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिल सकता है जो कि यहाँ पर आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जा सकता है। तो यहाँ पर इसी तरह से आपको ये एक्स कॉलम में जितने भी दिए गए होंगे प्रश्न इनको ध्यान से देखना है और वाई कॉलम में उसके साथ आपको मैच कराना है। यहाँ पर आप लोग एक चीज़ नोटिस किए होंगे कि किसी का शॉर्टकट दे रखा है, किसी का फुल फॉर्म दे रखा है, किसी के बारे में पूछ रखा है कि वो कितने प्रकार के होते हैं। तो आपको पूरी तरह से ध्यान से इसको मैच करना होगा और बिल्कुल राइट आंसर पर जाना होगा। अब हम लोग पेज की जूमिंग को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि क्वेश्चन नंबर फोर है। यहाँ पर हम लोगों ने मैच कर लिया है और अब देखेंगे आप यहाँ पे कि क्वेश्चन नंबर जो फोर दिया गया है वो यहाँ पर जो है फिल इन द ब्लैंक का है। दोस्तों यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक के बारे में दिया है, टीएफटी का फुल फॉर्म है। दोस्तों आपको यहाँ पर टीएफटी का पूरा नाम भर देना होगा। मैं आपको बता दूं टीएफटी का पूरा नाम थीन फिल्म ट्रांजिस्टर होता है। जी हाँ दोस्तों, थीन फिल्म ट्रांजिस्टर टीएफटी का बिल्कुल पूरा नाम हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे याद रखना होगा टीएफटी मॉनिटर का एक प्रकार होता है और टीएफटी मॉनिटर का पूरा नाम थीन फिल्म ट्रांजिस्टर होता है। प्रिंटर की जो गति होती है उसे पेज पर मिनट में मापते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रिंटर की जो गति होती है उसे कैरेक्टर पर सेकेंड, यहाँ पर देखिए मैं शॉर्ट फॉर्मेट में कर देता हूँ, सॉरी यहाँ पे शॉर्ट फॉर्मेट में हम लोग कैरेक्टर पर सेकेंड भी लिख सकते हैं या फिर पेज पर मिनट भी लिखा जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, पेज पर मिनट आप लिख सकते हैं या फिर कैरेक्टर पर सेकंड भी आप प्रिंटर की गति लिख सकते हैं। इसके अलावा हम लोग नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है एमएस पावर पॉइंट के अंतर्गत न्यू स्लाइड लेने का शॉर्टकट की क्या है। जी हाँ दोस्तों, अगर न्यू स्लाइड आप लेना चाहते हैं तो आप किस शॉर्टकट का प्रयोग करेंगे, तो यहाँ पर आप CTRL के साथ, CTRL यानी कंट्रोल के साथ आप M करेंगे तो आपके सामने नई स्लाइड आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं तो यहाँ पर वर्ड वर्ड में फुट नोट इंसर्ट करने का शॉर्टकट की क्या है। तो दोस्तों मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही यहाँ पर दिखा दिया था फुट नोट और इंड नोट, यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर आप देखिए फुट नोट को इंसर्ट करने का शॉर्टकट अल्ट कंट्रोल एफ है। जी हाँ दोस्तों, अल्ट कंट्रोल एफ। तो यहाँ पर फुट नोट का शॉर्टकट जो है अल्ट कंट्रोल एफ आपको देखने को मिल जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए एवरेज का प्रश्न पूछा गया है, इक्वल एवरेज का फॉर्मूला ये जो दिया गया है इसका परिणाम क्या होगा। एवरेज में होता क्या है कि जितनी संख्याएं होती हैं इन सबको जोड़ लिया जाता है। तो हम जोड़ लेते हैं दो तीन पाँच चार नौ चार नौ पाँच हो जाएगा चौदह और चौदह और छः बीस हो जाएगा, और कुल टोटल संख्याएं यहाँ पर पाँच हैं तो बीस में पाँच का हम लोग भाग दे देंगे तो यहाँ पर जो है राइट आंसर जो होगा वह चार हो जाएगा, क्योंकि पाँच का भाग जब बीस में देंगे तो चार बार जाएगा, यानी कि औसतन यहाँ पर वैल्यू जो होगी वो फोर हो जाएगा। तो एवरेज जो है सभी संख्याओं को जोड़ के और जितनी संख्याएं होती है उससे भाग दे करके जो उसका भागफल होता है वही एवरेज का आंसर होता है। दोस्तों आपको बता दें एक्सेल के अंतर्गत left, right, mid, upper, lower, average, S Q R T यानी स्क्वायर रूट निकालने के लिए एस क्यू आर टी या इस तरह के लगातार फंक्शन बार बार पूछे गए हैं। इनका मैंने एक वीडियो भी बना रखा है, आप चाहें तो एम एस एक्सेल के प्लेलिस्ट में जा करके और उन वीडियोस को भी एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। आगे चलेंगे तो यहाँ पर बायोस का पूरा नाम पूछा गया है। बायोस यानी बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। जी हाँ दोस्तों, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम यह बायोस का पूरा नाम होता है, तो यहाँ पर इसको भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा लेन के बारे में दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था, लेन फंक्शन जो है यह लिखे गए ब्रैकेट के अंदर स्ट्रिंग के लेंथ को गिनता है। दोस्तों यहाँ पर आपको मैंने बताया था कि जब भी फार्मूला के अंदर कोई हम लोग स्ट्रिंग लिखते हैं तो हमेशा उसको डबल कोट में लिखा जाता है। तो यहाँ पर स्ट्रिंग जो होगा लेन का, वह कंप्यूटर में जब हम इस फार्मूला का प्रयोग करेंगे तो क्या होगा, तो इस इसका जितना भी लेंथ होगा ये हमको गिन के दे देगा, यानी one two three four five six seven eight, यानी इसका परिणाम यहाँ पर आठ आपको मिलेगा। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर दिया हुआ है पेजमेकर में डिफाइंड स्टाइल का शॉर्टकट की क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, डिफाइंड स्टाइल का शॉर्टकट की क्या होता है। तो मैं यहाँ पर सीधे आपको पेजमेकर में लेकर के चलता हूँ और यहाँ पर मैं डिफाइंड स्टाइल नामक ऑप्शन भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा और साथ ही साथ डिफाइंड स्टाइल का शॉर्टकट की क्या है यह भी मैं आपको सीधे सीधे दिखा देता हूँ ताकि आसानी से आपको याद रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि कई सारे फुल फॉर्म, कई सारे जो है शॉर्टकट की और कुछ फार्मूला फंक्शन या इस तरह के तमाम जो है आपको यहाँ पर प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। कुछ इसी तरह का प्रश्न पत्र जो है आपको देखने को मिल सकता है। यह केवल और केवल एक अनुमान है और आपको यहाँ पर केवल इसे अनुमान के तौर पर लेना चाहिए। यहाँ पर जो है इस तरह से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आप देखेंगे टाइप मेन्यू के अंतर्गत आपको डिफाइंड डिफाइंड स्टाइल नाम का ऑप्शन मिल रहा है जिसका शॉर्टकट कंट्रोल के साथ थ्री है। जी हाँ दोस्तों, डिफाइंड स्टाइल का शॉर्टकट कंट्रोल के साथ थ्री यानी कि तीन है। तो यहाँ पर इसको याद रखिएगा, टाइप मेन्यू के अंतर्गत आपको डिफाइंड स्टाइल मिल रहा है, कंट्रोल थ्री इसका शॉर्टकट की यहाँ पर हो जाएगा। आगे चलेंगे तो कोरल ड्रा में अनग्रुप का शॉर्टकट क्या होगा, तो कंट्रोल जी से ग्रुप होता है तो अनग्रुप के लिए हो जाएगा कंट्रोल शिफ्ट यू। शायद कंट्रोल शिफ्ट यू ही आपको कोरल ड्रा के अंदर उसका शॉर्टकट मिल जाएगा। चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं कि ग्रुप और अनग्रुप का, यहाँ पे देखिए अनग्रुप का शिफ्ट नहीं लगा है, केवल और केवल जो है कंट्रोल के साथ you ungroup के लिए शॉर्टकट है। जी हाँ दोस्तों, ग्रुप के लिए कंट्रोल जी है और अनग्रुप के लिए control shift U sorry control के साथ यू जो है आपको अनग्रुप का मिल जा रहा है शॉर्टकट। कंट्रोल you ungroup का शॉर्टकट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर 4.9 जो है यहाँ पे कंट्रोल यू हो जाएगा। अब आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए प्रश्न दिया हुआ है पावर पॉइंट में स्लाइड को पॉज करने के लिए किस शॉर्टकट का प्रयोग करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पावर पॉइंट एप्लीकेशन चला रहे हैं तो आप स्लाइड को रोकना चाहते हैं तो किस तरह से उसे आप रोक पाएंगे। तो यहाँ पर जो है आपको स्केप बटन या आपको अलग से बटन जो है वो प्रेस करना होगा जब आपको स्लाइड को पॉज करना होगा। यहाँ पे देखिए स्टार्ट स्लाइड शो में हम जा रहे हैं और देखते हैं कि क्या स्लाइड को शॉर्टकट को रोकने के लिए कौन सा हम बटन प्रेस करेंगे। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि स्लाइड को जब हम लोग प्ले करते हैं तो उसको रोकने के लिए हम लोग स्पेस बटन का प्रयोग करते हैं। क्या यह सही है या नहीं, इसको आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या प्रेजेंटेशन के दौरान अगर प्रेजेंटेशन चल रहा है और उसे हम रोकना चाहते हैं तो क्या स्पेस बटन दबा के हम उसे रोक सकते हैं, क्योंकि स्केप बटन दबा करके तो हम लोग बाहर निकलते हैं, तो क्या स्पेस बटन दबा के रोका जा सकता है, यह सही है या नहीं, ये आप मुझे नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों ये चार प्रश्न यहाँ पर पूरी तरह से हो चुके हैं और अब हमारे सामने आ गया है भाग दो यानी कि पार्ट टू। पार्ट टू में यहाँ पर आपको चार प्रश्नों का उत्तर देना है। जी हाँ दोस्तों, आपको कुल चार प्रश्नों का उत्तर देना है और यहाँ पर पांचवा जो प्रश्न है, यानी ये जो प्रश्न है नीचे जो दिए गए प्रश्न है, इनमें से चार प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। मैं यहाँ पर थोड़ी सी जूमिंग को घटा करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो है मैं आपको जूमिंग को घटा करके दिखा देता हूँ और आपको पता चल जाएगा कि कुल कितने जो है यहाँ पर आपको आंसर देने हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख पा रहे होंगे कि कुल कितने राइट आंसर जो है आपको यहाँ पर देखने को देने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आप आसानी के साथ अपना राइट आंसर कर लीजिएगा, जिससे कि पूरा पता चल सके कि आपको कुल कितने राइट आंसर करने हैं। थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग रुक जाएं, यहाँ पे जो डेस्कटॉप है वो हल्का सा जो है हैंग कर चुका है। तो मैं यहाँ पर अब आ चुका हूँ और यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ कि कुल कितने जो है प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले जो पांचवा प्रश्न दिया गया है, आप देखेंगे कि पांचवें प्रश्न में कुल यहाँ पे चार प्रश्न दिए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, पांचवें प्रश्न के अंतर्गत आप देख पा रहे होंगे कि चार प्रश्न दिए हैं, यानी अगर आप पांचवा प्रश्न करना शुरू करते हैं तो आपको यह चारों प्रश्न करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आप अगर पांचवें प्रश्न को करना शुरू करेंगे तो आपको एक एक करके ए, बी, सी और डी ये चारों प्रश्न आपको करना होगा। जैसे पांचवें प्रश्न में देखिए, सेल रेंज से आप क्या समझते हैं, एक्सेल विंडो में सेल रेंज का प्रदर्शन कहाँ होता है, या एडोब पेजमेकर के अंतर्गत टेक्स्ट रैप टूल का यूज क्यों किया जाता है, कंसिनमेंट अकाउंट का प्रयोग किसी व्यापार का व्यापारी क्यों करता है, इसका अंतर स्पष्ट करना है आपको। और साथ ही साथ एडोब कोरल ड्रा के अंतर्गत नाइफ टूल का यूज क्यों करते हैं, इसके बारे में बताना है। तो दोस्तों अगर आप प्रश्न नंबर पांचवें को सेलेक्ट करते हैं तो इन चारों के चारों प्रश्नों का आपको यहाँ पर उत्तर देना होगा। ऐसा नहीं कि इसमें से किसी दो को कर दिया या तीन को कर दिया, एक छोड़ दिया, ऐसा आपको नहीं करना होगा। अगर आप प्रश्न पांचवें को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे चारों के चारों प्रश्नों का उत्तर देना होगा। और अगर आप इसे छोड़ना चाहते हैं तो पूरी तरह से छोड़ भी सकते हैं, तब फिर आपको क्वेश्चन नंबर छठवें को पूरा करना होगा। दोस्तों यहाँ पे जो है पाँच, छः, सात, आठ, नौ, कुल नौ प्रश्न यानी कि पांच प्रश्न दिए गए हैं और पांच में से आपको चार करना है। जैसा देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर दिया गया है, मेल मर्ज का प्रयोग क्यों किया जाता है एवं यह किस टैब के अंतर्गत आता है। एम एस वर्ड से रिलेटेड है। आप देख पा रहे होंगे कि मेलिंग टैब के अंतर्गत आपको मेल मर्ज की सुविधा मिलती है और पूछा गया है कि यह किस टैब में आता है, तो मेलिंग टैब में आता है और यह किस तरह से कार्य करता है इसके बारे में आपको लिखना होगा। साथ ही साथ डिजिटल Computer क्या है, इसे कितने भागों में विभक्त किया गया है स्पष्ट करें। तो डिजिटल Computer में ही मेन फ्रेम, मिनी, माइक्रो और सुपर जो आकार के आधार पर Computer होते हैं वह सभी डिजिटल Computer की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो इन चारों के बारे में आपको डिटेल लिखना होगा। नेक्स्ट अगर आप देखें तो डायरेक्टरी कमांड क्या है, डॉस के अंतर्गत प्रयोग किए जाने वाले किन्हीं पांच डायरेक्टरी कमांड के कार्यों को स्पष्ट करना है। तो ये जो है डायरेक्टरी कमांड आप आसानी से लिखने का काम कर सकते हैं। साथ ही साथ पांच डायरेक्टरी कमांड भी आप लिखने का काम कर सकते हैं। दोस्तों बता दें कि डायरेक्टरी कमांड जो होते हैं directory slash S, directory slash O N, directory slash O S, directory slash P, directory slash W, इस तरह के कमांड होते हैं। तो इसमें से पांच के बारे में आपको लिखना है। और डिस्क डेफ्रेगमेंटर से आप क्या समझते हैं इसके बारे में व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर इसे भी आप चाहें तो डिफाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर क्वेश्चन सिक्स आप स्टार्ट करते हैं करना तो इन चारों को ही आपको सॉल्व करना होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन में कुल किस तरह के प्रश्न जो है हमने अनुमानित किया है। दोस्तों आपको बता दें कि ये सभी के सभी प्रश्न केवल एक अनुमान है कि इस तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जो आपकी तैयारी के लिए केवल और केवल मॉडल पेपर है। यह हूबहू ऐसा पेपर नहीं है, ऐसा आप बिल्कुल मत सोचिएगा। यह केवल एक मॉडल पेपर है जो आपकी तैयारी का एक बेस आपको बता रहा है। बाकी आपको अपने पूरे सिलेबस को अच्छे से पढ़ करके जाना है।
रिलेशनशिप की आवश्यकता क्यों पड़ती है, यह किसी यूजर के लिए किस प्रकार फायदेमंद है। रिलेशनशिप ये एम एस एक्सेस का टॉपिक है जिसमें कि रिलेशनल डेटाबेस में आप टेबल का फॉर्म के साथ, फॉर्म का क्वेरी के साथ, क्वेरी का अदर फाइलों के साथ जो है कैसे आप रिलेशनशिप तैयार करते हैं, यहाँ से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अकाउंटिंग के अंतर्गत खाता को डेबिट करने के कितने नियम होते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर अकाउंटिंग में आपको कोई खाता आपने खोल रखा है तो उसको किस किस तरह से डेबिट कर सकते हैं, जैसे कि आप चेकबुक के द्वारा उसे डेबिट कर सकते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू, यूपीआई के थ्रू, आप चाहें तो विड्रॉल स्लिप भर के इसे चाहें तो आप डेबिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से डेबिट करने के कितने नियम हो सकते हैं उनके बारे में एक एक करके लिखना होगा। इसके अलावा टैली 9 के अंतर्गत ग्रुप कितने आते हैं उन्हें स्पष्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, टैली के टैली 9 के अंतर्गत जो 28 ग्रुप आते हैं उनके बारे में आपको लिखना होगा। उन 28 के जो चार अलग अलग कैटेगरी हैं, liability side, income side, expense side और एसेट साइड, इनको भी आपको यहाँ पर स्पष्ट करना होगा। वैट क्या है और कितने दरों में बांटा गया है, इन किन्हीं दो को स्पष्ट करें तो वैट के बारे में भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जीएसटी जरूर देख के जाइएगा, क्योंकि जीएसटी जो है यह नए में जोड़ा गया है, तो जिस वजह से इसको पूछे जाने की काफ़ी संभावना है। वैट तो पुराने समय में प्रयोग किया जाता था, तो मैंने यहाँ पर एक केवल अनुमान किया है, लेकिन आप लोग जीएसटी जरूर देख करके जाइएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि वैट और जीएसटी इन दोनों में से ज़रूर कोई ना कोई आपसे पूछा जा सकता है। प्रश्न नंबर आठवें के तरफ चलते हैं, तो यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर आठवें में देखिए दिया है इफ फंक्शन से आप क्या समझते हैं, एक्सेल में इसका प्रयोग क्यों किया जाता है। इफ फंक्शन जो कंडीशनल फंक्शन है कि यदि ऐसा हो तो ये हो, रिजल्ट वगैरह निकालने में आप इसका प्रयोग किए हुए हैं, तो उसका आप लोग यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। पेजमेकर के विंडो का नामांकन सहित सचित्र वर्णन कीजिए। जी जी हाँ दोस्तों, कोई ना कोई एक एप्लीकेशन प्रोग्राम जो है आपसे ज़रूर उसका फिगर ड्रॉ करने के लिए कहा जा सकता है। तो दोस्तों आप अपने पास एक पेंसिल, इरेजर, शार्पनर और स्केल वगैरह ज़रूर रखे रहिएगा, ताकि आसानी के साथ आप अगर फिगर को ड्रॉ करना हो तो आप फिगर को ड्रॉ कर सकते हैं। डीटीपी का यहाँ पर इंट्रोडक्शन लिखना है और साथ ही साथ इसके अंतर्गत आने वाले पैकेजों को भी डिफाइन करना है, तो ये भी काम आप आसानी से कर सकते हैं कि डीटीपी क्या होता है, उसमें कुल कितने पैकेज है, कब का बना हुआ है और किन किन एप्लीकेशन का क्या क्या काम है, ऐसा आप चाहें तो लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन में डिफाइन कर सकते हैं। इसके अलावा जीएसटी के 12% की दर से जितने भी प्रोडक्ट आते हैं उनको स्पष्ट करना है और इसके अंतर्गत आने वाले वस्तुओं का नाम भी आपको लिखना है कि किन किन प्रोडक्ट पर बारह परसेंट का जीएसटी दर लगाया गया है। दोस्तों अगला जो प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, वो देखिए दिया हुआ है माउस का राइट बटन टास्क बार के खाली स्थान पर क्लिक करने पर कौन-कौन से ऑप्शन आते हैं और उनका कार्य क्या है, इसके बारे में आपको देना है, तो आप इसे भी आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा पेजमेकर में प्लग इन्स का प्रयोग क्यों किया जाता है, इसके अंतर्गत आने वाले चार ऑप्शन का नाम आपको देना है। जी हाँ दोस्तों, प्लग इन ऑप्शन आप इसका प्रयोग क्यों करते हैं, तो यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो है प्लग इन नाम का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है यूटिलिटी मेन्यू में, और यहाँ पे तमाम तरह के ऑप्शन है। अगर आप लोग चाहें तो bullet and numbering, change case, drop cap, इसके अलावा ग्रिड मैनेजर और यहाँ पर show hide tool bar, word counter, इस तरह से कई सारे ऑप्शन हैं जिनमें से चार पांच को आसानी से जो पहले भी आप लोग पढ़ चुके हैं उन्हें यहाँ पर आसानी से लिखने का काम कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आगे बढ़े हम लोग तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ कंप्यूटर मेमोरी क्या है, यह कितने प्रकार के होते हैं, सचित्र वर्णन कीजिए। तो आप लोग कंप्यूटर की मेमोरी का भी डायग्राम बना सकते हैं कि कंप्यूटर मेमोरी एक प्राइमरी, एक सेकेंडरी, प्राइमरी मेमोरी के कितने भाग और सेकेंडरी मेमोरी के कितने भाग, इस तरह से काफ़ी अच्छे से आप लोगों को पढ़ाया गया है। तो वह जो है आप यहाँ पर डायग्राम बना सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो अंतिम प्रश्न है वो है डॉस के अंतर्गत एरर मैसेज क्या होता है तथा यह कितने रूप में प्रदर्शित होता है। तो डॉस में जो एरर मैसेज आते हैं, एरर मैसेज जैसे फाइल नॉट फाउंड, इसके अलावा duplicate file name, path not found, इस तरह के एरर मैसेज को आप यहाँ पर आसानी के साथ डिफाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। हम आशा करते हैं कि हमारा यह पूरा का पूरा जो सेशन है आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और इस पूरे सेशन में आपकी तैयारी जो है बहुत ही अच्छे से हो गई होगी, ऐसा आपको पता चल गया होगा। तो दोस्तों अगर ये पूरा का पूरा सेशन आपको बहुत अच्छा लगा है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। और अगर आप चैनल पर नए होंगे तो कमेंट कीजिएगा और रेड कलर के बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। मिलते हैं अगले कुछ खास वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपनी तैयारी को बेहतर रखिए, घर पर रहिए, मस्त रहिए और अपनी तैयारी करते रहिए। और आपकी आगामी परीक्षा के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक। आप लोग अपनी परीक्षा में सबसे बेहतर करके आए, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं। धन्यवाद दोस्तों।